तो देखिए, लगातार दो दिन से जिस तरीके से गतिविधियां बढ़ी हुई हैं मुख्यमंत्री आवास और राबड़ी आवास की, ऐसा प्रतीत हो रहा है कि सरकार कभी भी गिर सकती है। और आज विधायक दल की बैठक बुलाई गई है। एक तरफ भाजपा विधायक दल की बैठक करेगी, दूसरी तरफ राजद भी विधायक दल की बैठक करेगी और इस विधायक दल की बैठक में ये फैसला लिया जाएगा कि किस तरीके से सरकार बनाया जाए। कल देर शाम तक राबड़ी आवास के बाहर हलचल तेज थी, अंदर विधायकों के साथ जो है वो बैठक चल रही थी, मंत्रियों के साथ बैठक चल रही थी। वहीं दूसरी तरफ tejashwi yadav अपने आवास पर बैठक कर रहे थे, तमाम नेता वहां मौजूद थे और कोई भी मीडिया से बातचीत नहीं करना चाह रहा था। वहीं ये भी देखा गया कि राजभवन जब tejashwi yadav को बुलाया गया उप मुख्यमंत्री की हैसियत से, वो वहां नहीं जाते हैं। और उसके बाद तस्वीरें आप देखिए किस तरीके से सब कुछ क्लियर हो चुका है। अब सरकार कभी भी गिर सकती है, ये तय हो चुका है कि सरकार गिरने वाली है, चाहे अब कुछ भी हो जाए। जहां एक तरफ लगातार ये कहा जा रहा है जेडीयू के तरफ से या फिर राजद के तरफ से कि ऑल इज वेल है, लेकिन बॉडी लैंग्वेज बता रहा है कि ऑल इज वेल कुछ भी नहीं है। आज शाम तक भी नीतीश कुमार राजभवन जा सकते हैं, इस्तीफा सौंप सकते हैं, कुछ भी हो सकता है, या फिर अगली सुबह बड़ा निर्णय ले सकते हैं, या Lalu Yadav सरकार खुद ही गिरा दें, ऐसा भी हो सकता है। विधायकों को तोड़कर खुद सरकार बना ली, ये भी बातें चल रही हैं, क्योंकि कई विधायकों से संपर्क साधने का प्रयास किया जा रहा है। वहीं जीतन मांझी से भी बातचीत की जा रही है कि उनकी भूमिका भी यहाँ अहम मानी जा रही है। और अब देखिए कुछ भी हो सकता है। कल देर शाम जिस तरीके से राबड़ी आवास के बाहर की तस्वीरें आई, विधायकों को बुलाया गया, मंत्रियों को बुलाया गया, बैठक की जा रही थी। tejashwi yadav अपने आवास से बाहर निकलते हैं, मीडिया से दूरी बनाते हैं, कोई बात नहीं करना चाहता है। यानी कि अब ये कंफर्म हो चुका है कि कभी भी कुछ भी हो सकता है। और एक तरफ नीतीश कुमार ये मान चुके हैं कि अब हमको राजद के साथ नहीं रहना है, हमें जाना है अब भारतीय जनता पार्टी के साथ, जाकर सरकार बनानी है। और भारतीय जनता पार्टी भी ढोल नगारे के साथ खड़ी है, दरवाजा खोल चुकी है। नीतीश कुमार का स्वागत भव्य तरीके से करेगी, फूल मालों के साथ करेगी, गाजे बाजे के साथ करेगी। और अब देखिए क्या होगा, कब क्या निर्णय लिया जाएगा, ये अभी देखना बाकी है। लेकिन इतना समझ लीजिए कि बिहार की सियासत में बड़ा बदलाव होगा और वो बदलाव ऐसा होगा कि tejashwi yadav इस बदलाव को कभी भूल नहीं पाएंगे। सत्रह वाला घटना भले ही वो भूल गए हो, लेकिन ये कभी नहीं भूल पाएंगे। उन्हें ये याद रहेगा कि किस तरीके से nitish kumar ने उनको फिर से धोखा दिया है और ये धोखा कभी tejashwi yadav भूल नहीं पाएंगे। तो आज राजद और भाजपा के विधायक दल की बैठक बुलाई गई है और ये दोनों तय करेंगे कि आखिर अंत में क्या करना है, nitish kumar के साथ रहना है या नहीं रहना है। ये भाजपा भी तय करेगी और राजद भी तय करेगी। बहरहाल इस खबर में इतना ही। बने रहे हमारे साथ और देखते रहे The India Top.